सो गाइज, आज का जो टोटल वीडियो का कॉन्सेप्ट है वो ये है कि फेसबुक पेज कैसे क्रिएट करते हो आप। अगर आपको अपना एक ब्रांड प्रमोशन करना है या किसी भी तरीके के इन्फ्लुएंसर्स का काम करना है तो एक पेज प्रॉपर आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस है, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड लिस्ट आपके व्हाट्सएप सॉरी आपके पेज पर है, आपके अकाउंट में है, तो उन सारे अकाउंट्स यूज़र को, जैसे मेरे पास यहाँ पे two eight five zero Facebook friends हैं, तो अगर इन सभी लोगों को मैं चाहता हूँ एज अ मेरा पेज, मैं नया पेज भी क्रिएट करूँ और ये लोग उसको ज्वाइन भी कर लें, तो इसका क्या ट्रिक यूज़ करना होता है स्टेप बाय स्टेप मैं सारी चीज़ों के यहाँ पे बताऊँगा। एक तो तरीका है, आप अगर आप पेज को क्रिएट करते हो तो उस पर आप लाइक सेंड करते हो, लोग उसको करते हैं कि नहीं करते हैं उनके ऊपर डिपेंड करता है। बट आपके पास जो सारे फ्रेंड्स हैं उनको कैसे एज अ पेज के साथ क्रिएट कर सकते हो, उनको लाइक भी करा सकते हो अपनी तरफ से। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोगों को समझना है। सो गाइज, यहाँ पे जो बात होती है कंप्लीट पेज क्रिएशन पे लेकर होता है। गाइज, ये मेरा प्रोफाइल है, ऑलरेडी मैंने यहाँ पे बहुत सारे पेजेस वगैरह बना रखा है। अगर आप चेक करोगे तो नीचे आपको आ जाएगा, आ, बहुत सारे यहाँ पे लोगों ने पोस्ट डाल रखा है। तो मैं एक काम करता हूँ, होम पे आ जाता हूँ और गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने एक पेज बनाया हुआ है शेष चौहान नाम से, जो कि ये है, और यहाँ पर अप्रॉक्सीमेट 2.6 के फॉलोअर हैं और ये सारी चीज़ें। तो इस तरीके से आप पेज कैसे बना के उस पर प्रॉपर काम करके प्रमोशन कर सकते हैं ब्रांड का या इन्फ्लुएंसर्स का काम कर सकते हैं, और आपके पास ऑडियंस ज़्यादा हो जाने की वजह से आप उनसे पैसे भी ले सकते हो। और ये सारी ट्रिक जानने के लिए ये पूरा का पूरा सीरीज़ मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। तो आज फिलहाल मैं सिर्फ पेज के बारे में बात करता हूँ ताकि आप लोग अकाउंट क्रिएट कर लिए प्रोफेशनल वे से सारी चीज़ें। अब पेज यहाँ पे कैसे क्रिएट करना होता है। सो गाइस, यहाँ पे बात होती है कैसे पेज क्रिएट करना। आपके सामने इस तरीके से एक कंसोल आएगा क्रिएट करके। अगर आप मोबाइल से यूज़ करते हैं तो मोबाइल में इस तरीके का ऑप्शन आएगा, आप यहाँ से जाकर चेक कर लेंगे, आपका पूरा का पूरा डिटेल आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देखो डिटेल है, यहाँ पे एक पेज ये, एक पेज ये है, ये किसी और का पेज है, इन लोगों ने मुझे एडमिन बना रखा है, ऐसे सारी चीज़ें। और देखो यहाँ पे लॉग आउट वगैरह करने के लिए पूरा का पूरा ये है। सो गाइस, सबसे पहले बात होती है कि पेज हम लोग यहाँ से क्रिएट अगर करते हैं तो क्या-क्या यहाँ पे, अभी देखो बहुत सारा ऑप्शंस फेसबुक ने अलाउ कर दिया है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। मैं अगर यहाँ पे क्लिक करता हूँ, शायद इंटरनेट स्लो है या क्या है, फेसबुक ऐसे ही यहाँ पे बार बार वो कर रहा है। बाकी अगर कोई पेज मैं दूसरा खोलता हूँ तो फटाफट ओपन हो जाता है, नो इशू। चलिए यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं। सो गाइज, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और page, ad, group, event, market place listing and यहाँ पे कुछ और फंडराइजर कुछ करके दिया हुआ है। तो मैंने अभी ये कुछ नए प्लेसेस, नई चीज़ें देखा। मार्केट प्लेस के बारे में कंप्लीट आपको सीरीज़ मिलेगी नो डाउट। तो ओवरऑल मैं इतने सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पे आप लोगों को सिखाता हूँ, तो चैनल को आप लोगों को सब्सक्राइब कर लेना है एंड BELL ICON को दबा लेना है, कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। यहाँ पे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों को मिलती हैं, आईटी की कंप्लीट प्रिपरेशन आप कर सकते हो, सारी चीज़ें। एंड हाँ गाइज, Instagram का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आप काफ़ी बात मेरे से कर पाएंगे, मतलब कि जो भी आपके डाउट्स एंड सारी चीज़ें होती हैं वहाँ पे आप मेरे से कभी भी बात कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें। और आने वाले जल्दी ही मैं सारी चीज़ों पे वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल रहूँगा। लाइव हब हम आप और सारे लोग बातें करेंगे, ढेर सारे प्रॉब्लम्स वगैरह को लेकर डिस्कस करेंगे, आईटी में क्या कैसे सारे करियर अपॉर्चुनिटीज़ को कवर करेंगे। सो, यहाँ पर मैं बात करता हूँ आज पेज कैसे क्रिएट करना। सो, चलो यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर लेना और पेज ऑप्शन को, बाकी यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन है इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करते रहेंगे। पेज पे आ जाना, यहाँ पे दो ऑप्शन आपके पास आते हैं, बिजनेस और ब्रांड और कम्युनिटी और पब्लिक फिगर। तो गाइज यहाँ पे बिजनेस और ब्रांड पे अगर आप क्लिक करते हो या कोई पब्लिक फिगर हो, आपका कोई ब्रांड है, आप कोई बिजनेस प्रमोशन से रिलेटेड काम करना चाहते हो, so you have to go with business और ब्रांड। अगर आप पब्लिक फिगर पे जाना चाहते हो, लाइक आप सेलिब्रिटी हो, आप अपनी फेस वैल्यू को वहाँ पे बस दिखाना चाहते हो, तो आप पब्लिक फिगर ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। ये मैंडेटरी है, ये कैटेगरी आपको जरूर सेलेक्ट कर लेना होगा। अगर आप यहाँ पे गलत सेलेक्ट करते हैं तो आपका पेज उतना बढ़िया रिस्पॉन्स नहीं करेगा जिस चीज़ के लिए आप यहाँ पे बना रहे हो। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ बिजनेस और ब्रांड और मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे पूछ रहा है बिजनेस और ब्रांड नेम, तो मैं यहाँ पे अपने पेज का नाम और उसकी कैटेगरी सेलेक्ट करूंगा। ये प्रॉपर हम लोगों को चेक करना है कि ये सही होना चाहिए और पहले से आप सारी चीज़ें डिसाइड करके रखोगे। ऑलरेडी मेरा टेक्नोलॉजी एंड साइंस पे पूरी की पूरी चीज़ें हैं, तो मुझे कुछ नहीं सोचना है, मुझे यहाँ पे अपने पेज को लेकर चलना है। सीखो लाइव, और ये मेरा हो गया सीखो लाइव। अ, मैं एक बार इसको थोड़ा सा S I K H O L I V, सीखो live online training and education ऐसे मैं कर देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट कर लूँ। कैटेगरी हमारा क्या है, मैं यहाँ पे अगर लिखता हूँ computer, C O M P U computer, तो यहाँ पे आ जाएगा computer and internet website, computer shop, computer training school, computer repair, और यहाँ पे technology and engineering, science technology and engineering. तो ये पूरा का पूरा मेरा हो जाएगा और मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता स्कूल वाला, बट मैं यहाँ पे स्कूल वाला ऑप्शन नहीं सेलेक्ट कर रहा हूँ, ट्रेनिंग स्कूल जो दिया था, क्योंकि ये ट्रेनिंग स्कूल नहीं बल्कि यहाँ पे पूरा का पूरा साइंस टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग की प्रिपरेशन कराई जाती है। तो मैं यहाँ पे ओके कर लूँगा और उसके बाद आगे हमें थोड़ा सा वेट करना है। आपके पास लोगो, ब्रांड और सारी चीज़ें होनी चाहिए, जो कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि कैसे आप लोगो और पूरा का पूरा स्टेप वहाँ पे कंप्लीट करते हो। तो अब यहाँ पे पूछ रहा है कि ऐड अ प्रोफाइल पिक्चर, जो आपकी प्रोफाइल पिक्चर पेज पर आपके दिखे वो कैसी होनी चाहिए। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, लाइक इस वाले पेज को ओपन करके, लाइक मेरा जो पेज है सी मोर पे मैं, सॉरी मैं यहाँ से आ गया, गड़बड़ हो गया, मैं यहाँ पे आ जाता हूँ और यहाँ पे देखो ये आ गया मेरा ये जो पेज है। आप देखो ऑलरेडी एक पेज है मेरे पास जो कि इसका बैकग्राउंड कुछ इस तरीके से है। तो आप जितना बढ़िया विजिबल बैकग्राउंड लगाएंगे उतना अच्छा यूज़र इंटरेक्शन, यूज़र रिस्पॉन्स और आपके पेज पे फैन फॉलोइंग और जो भी आपके फॉलोअर्स हैं वो बढ़ेंगे, है ना। उनको इन्फॉर्मेशन पूरा क्लियर एंड विजिबल होना चाहिए। तो आप यहाँ पे उस तरीके की प्रोफाइल बना लेंगे। आपके पास अभी मेरे पास यहाँ पे मैं नहीं ऐड कर रहा हूँ, मैं उसका सेटअप आपको करके पूरा पेज दिखाऊंगा कि नया पेज कैसे मेरा यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। ओके, तो ये आपने बना लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे स्केप करता हूँ। स्केप करने के बाद मुझे आगे चलना है। यहाँ पे add a profile, cover page और ये सारी चीज़ें पूछ रहा है, तो मुझे अभी कुछ नहीं करना है। ये देखो सीखो live online training and education इस तरीके से हमारा आ गया। अब यहाँ पे कह रहा है कि invite friends to like your page. अब यहाँ पे हम इन सभी लोगों को इनवाइट कर सकते हैं लाइक करने के लिए। तो ये लोग लाइक करें ना करें पता नहीं क्या रिस्पॉन्स इन लोगों का है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। बाकी अब ये पूरा का पूरा पेज सेटअप है। मैं आपको पेज सेटअप के बारे में आगे की वीडियोस बना दूंगा। अब अभी मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि बस इतना ही इस वीडियो में बताता हूँ, क्योंकि इस शॉर्ट जो वीडियो होती है वो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव आपके लिए रहेगी अभी और कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा। तो ये पेज आपको बना लेना है। एक और तरीका होता है पेज बनाने का जो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा, जहां पे आपके जो ये लाइक्स कराने के लिए आपसे पूछ रहा है ये नहीं मांगेगा। तो ये सारी चीज़ें। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। पूरा कंसोल आपको समझाना है, काफ़ी लंबा कॉन्सेप्ट चलेगा क्योंकि ये पूरा का पूरा एक Digital Marketing का पार्ट है। तो ऐसे थोड़े से मैं, मैं इसको कंप्लीट नहीं करना चाहता। सो गाइस वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। एंड हाँ, बहुत सारे लोगों को पेज बनाने आता है, सो प्लीज़ उनको वीडियो देखने की नीड नहीं है। <laughs> और मैं पहले ये बोलना चाहिए था बट मैं लास्ट में बोल रहा हूँ, सॉरी फॉर दैट। बट आगे की चीज़ें आप सभी लोगों के लिए मैंडेटरी, जिनको पेज बनाने आता है नहीं आता है वो सारी चीज़ें। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।